अब यह बोर्डर 2 का एनॉस्मेंट 2 वीडो को रिलीस करा गया हुआ है पहला वीडो भाई यह फिल्म का एनॉस्मेंट को लेका था देन दूसरा वीडो कि जर्याई यह बताया गया है फिल्म में हम सब को वरुन धौन देखने को मिलना वाल है और मुझे ऐसा लगता है कि यह सदी काना सबसे गडिया एनॉस्मेंट है वरुन धौन की डायलोग में वो बात लग रही है जो एक आर्मी ओफिशर की जो वाइस होती है उसमें दिखती है वो वरुन धौन को वाइस में कहीं से भी नहीं लगा हुआ है और दूसरा सबसे रॉंग कास्टिंग करी के भी है वाटर मतलब समझ रहो मैं वाटर भाई मर्दों की फिल्म है परुन धौन के जगह अगर आईशमान खौराना को कास्ट कर लिया गया होता जस्ट इमेजिन मैं फिर क्या होता वहीं मैं तुम्हों को बोला कि ये ना वाटर ना एक मर्दों के फिल्म है इसमें ना वरून धौन टाइप से कुली नंबर वन टाइप वाले आक्टर की जौरत ही नहीं है इसमें थोड़ा चाहिए भाई वो फेस में एक्सपरेशन दिखना चाहिए कि भाई बहुत ही तगड़ा ही लोगे ने कास्टिंग कर रहा है मुझे ना वालूड वालों को एक चीज़े एकदम समझमनी आती है ये लोग पूरा एफर्ट्स लगाते हैं बहतरिन फिल्म बनानी के लिए पट कहीं ना कहीं ये लोग इतना गंदा हगते हैं कि ये वजह से ना मिंस इस वजह से ना पूरी को पूरी फिल्म के बेड़ा घर हो जाते हैं तुमने मेरी बातों को ना कहीं नोट डाउन यह से रख लेना बोड़ा टू का कर सबसे कोई घडिया बोड नेगटिव पॉइंट होगा ना वह वरूंद भॉन होगा सब कोई वरूंद हवन को ही पाई क्रिटसाइज करेंगे एक बाद जाहके डायलोग सुनो मैं कैयर कैसे डायलोग बोल रहा है इतना खलकी हवाज में कोई कैसे डायलोग बोल सकता है यार थोड़ा मतलब जो भी एडिट कर रहा है साउंड एडिटर को भी मैं बोलना चाहत हो थोड़ा बेस लगा देता है थोड़ा लगना चाहिए कि हाँ इंसान के वाइस में इतना कड़कने से जब नहीं इंसान की अवे उल्स को डेखे इंगे ते इंसान के कृम और इन साई में आ होगा और ऐसारी सोग्षा ने के अगर यह वरूद ना मैं धूल्हार के सामने किसी भी फ्रेम में दिखाईदी है ती saindowal का और उनका न भाई जो प्रिजन से ना भाई इस प्रिजन से ही दब जाएंगे अलावा जो यह फिल्म के maker से JP दाता कैसे casting टर्रों शर आप लोग जिस star को कास्ट करना जर्य है आपलोग को star को kस अburg जामाल है जोन अबरहाम को भी कास्ट को लोग यह भी इंसान ऐसे फोजी दिखता है बाई यह स्क्रीन पर किया है इंसान फाड़ेगा बहुत सारे एक्टर लोग है जो पॉस्नालिटी वाइस भी लगते है विक्की कॉसल मैं विक्की कॉसल को कैसे बूल सकता है उरी में जाकर देखो मै यह लगता है यह इंसान फोजी है यह आर्मी है वो बर्दी भाई एक होते है ना वर्दी का चमक भाई यह लोगों फेस पर यह उलोग के प्रिजेंस पर दिखती है और उन धौन पर नहीं दीखे गा डायलोग हुए सुनने के बाद लग रहा है कि यहां सारी बात एक तरफ जैसे ही एनॉस्मेंट टीजर है वाई अपने सोनो निगम के वोईस आती है संदे से आती है अरे हाई मैन मतलब वो बाई सुनके ही घूजमा माग यह सच बहार हो यह बागी तुम लोग बता यहां तुम लोग के इसमें क्या गाना तुम लोग मेरे बातों से कितना ज़्या बाई